सब्सक्राइब करें वर्स उफ पानी पिछ चैनल को पास की बेल आइकन को दबाई ताक आपको मिल सके हर अपडेट सबसे पहले की क्रिपया हमें संबोधित करें सबसे पहले मैं पुलवामा के आतंकी हमले में सहीद जवानों को आदर पुर्वक सद्धांजली अर्पित करता हूँ उन्होंने देश की सेवा करते हुए अपने प्राण नियुचावर किये हैं दुख की इस गड़ी में मेरी और हर भारतिय की समवेदनाई उनके परिवार के साथ है इस हमले की वज़े से देश में जितना आक्रोश है लोगों का खून खौल रहा है ये मैं भली भाती समझ पा रहा हूँ इस समय जो देश की अपेच्छाएं हैं कुछ कर गुजरने की भावनाएं हैं वो भी स्वाभाविक है हमारे सुरक्षावलों को पूर्ण स्वतंत्रताग दे दी गई है हमें अपने सैनिकों के शायर्य पर उनकी बहदूरी पर पूरा भरोसा है मुझे पुरा भरोसा है कि देश भक्ती के रंग में रंगे लोग सही जानकारियां भी हमारी एजन्सियों तक पहुँचाएंगे ताकि आतं को कुछलने में हमारी लड़ाई और तेज हो सके मैं आतं की संगधुनों को और उनके सरपरस्तों को कहना चाहता हूं कि वे बहुत बड़ी गल्ती कर चुके हैं बहुत बड़ी कीमत उनको चुकानी पड़ेगी मैं देश को भरोसा देता हूँ कि हमले के पीशे जो ताकते हैं इस हमले के पी जो भी गुनेगार है उन्हें उनके किये की सजा अवश्य मिलेगी जो हमारी आलोचना कर रहे हैं उनकी भावनाओं का भी मैं आदर करता हूँ उनकी भावनाओं को मैं भी समझ पाता हूँ और आलोचना करने का उनका पुरा अधिकार भी है लेकिन मेरा सभी सात्यों से अनरोध है कि ये वक्त बहुती संवेदंसिल और भावपल है पक्ष्मे या भी पक्ष्मे हम सब राजनीतिक छींटा कसी से दूर रहें इस हमले का देश एक जुड़ होकर के मुकाबला कर रहा है देश एक साथ है देश का एक इस्वर है और यही विश्व में सुनाई देना चाहिए तेहों के लड़ाई हम जीतने के लिए लड़ रहे हैं पूरे विश्व में अलग थलग पड़ चुका हमारा पड़ोसी देश अगर यह समझता है कि जिस तरह के कृत्ते वो कर रहा है जिस तरह की साजी से रच रहा है उससे भारत में अस्थिर्ता पैदा करने में सपल हो जाएगा तो वो ख्वाब हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दे वो कभी यह नहीं कर पाएगा और नहीं कभी यह होने वाला है इस समय बड़ी आर्थिक बेहाली के दोर से गुजर रहे हमारे पडोसी देश को यह भी लगता है वो ऐसी तबाही मचा कर भारत को बदहाल कर सकता है उसके यह मनसूबे भी कभी पूरे होने वाले नहीं है वक्त ने सिद्ध कर दिया है कि जिस रास्ते पर वो चले हैं वो तबाही देखते चले हैं और हमने जो रास्ता अकत्यार किया हैं वो तरक्की करता चला जा रहा है एक सो तीस करोड हिंदुस्तानी और भारत के साथ खड़े होने की भारत को समर्थन की भावना जताई है मैं उन सभी देशों का आभारी हूँ और सभी से आवान करता हूँ कि आतंगबाद के खिलाब सभी मानोतावादी शक्तियों को एक हो करके लड़ना ही होगा मानोतावादी शक्तियों ने एक हो करके आतंगबाद को परास्ता करना ही होगा आतंग से लड़ने के लिए जब सभी देश एक मात एक स्वर एक दिशा से चलेंगे तो आतंगवात कुछ पल से जादा नहीं टिक सकता है साथ क्यों पुलवामा हमले के बाद अभी मनस्तिती और माहोर दुख के साथ आकरोज से भरा हुआ है ऐसे हमलों का देश डटकन बुकावला करेगा किया देश रुकने वाला नहीं है हमारे वीर शहीदों ने अपने प्राण के आहूती दी है और देश के लिए मर मिटने वाला हर शहीद दो सपनों के लिए जिन्दगी लगाता है पहला देश की सुरक्षा दूसरा देश की सम्रद्धी मैं सभी वीर शहीदों को उनकी आत्मा को नमन करते हुए उनकी आशिरवार लेते हुए मैं फिर एक बार विस्वाद जताता हूँ कि जिन्दों सपनों को लेकर के उन्होंने जीवन को आहूद किया है उन सपनों को पूरा करने के लिए हम जीवन का पल पल खपा देंगे सम्रुद्धी के रास्ते को भी हम और अधिक गती दे करके विकास के रास्ते को और अधिक ताकत दे करके हमारे इन बीर शहीदों के आत्मा को नमन करते हुए आगे बढ़ेंगे और उसी सिलसले में मैं बंदे भारत एक्सप्रेस के कंसेप्ट और डिजाइन से लेकर इसको जमीन पर उतारने वाले हर इंजीनियर हर कामगार का आभार व्यक्त करता हूँ चेन्ने में बनी ये ट्रेंग दिल्ली से कासी के बीच पहला सफर करने वाली है यही एक भारत स्रेश्ट भारत के सची ताकत है बंदे भारत एक्सप्रेस की ताकत है साथियों बीते साड़े चार वर्षों में हमने भारतिये रेल की स्थिति को बहुत इमानदारी के साथ बहुत परिश्रम के साथ बदलने का प्रयास किया है वंदे भारत एक्सप्रेस उन कार्यों की ही एक जलग है बीते वर्षों में रेलवे उन सेक्टर्स में रहा है जिसने मेक इन इंडिया के तहट मैनिफेक्टरिंग में बहुत प्रगती की है साथ ही देश में रेल कोच फैक्टरियों का आधुनी करन डीजल इंजिनों का इलेक्टरिक में बदलने का काम और इसके लिए नए कारखाने भी शुरू किये गए हैं आपको याद होगा पहले रेलवे टिकेट में ऑनलाइन डीजर्शन की क्या हालत थी उस समय एक मिनिट में दो हजार से ज़्यादा टिकेट बुक नहीं हो सकते थे अब आज मुझे बहुत संतोष है कि रेलवे की वेपसाइट बहुत यूजर फ्रेंडली हुई है और एक मिनिट में बीस हजार से ज़्यादा टिकेट बुक हो सकते हैं पहले हालत यह थे कि एक रेलवे प्रोजेक को स्विकृत मिलने में कम से कम दो साल लग जाते थे अब देश में एक रेलवे प्रोजेक तीन या चार या जादा से जादा छे महने में स्विकृत हो जाते हैं ऐसे ही प्रयासों से रेल्वे के खारियों में नई गती आई है पूरे देश में ब्रॉड केज की लाइनों से अन्मेंड क्रोसिंग को एक बड़ा अभियान चलाकर खत्म कर दिया गया है अब जब हम सरकार में आये थे तो देश में 8300 से ज़्यादा मानव रहित रेल्वे क्रोसिंग थी इस वज़े से आए दिन हाथ से होते रहते थे अब ब्रॉड गेज लाइनों पर मानव रहित रेल्वे क्रोसिंग खत्म होने से हाथ से भी कम हुए है देश में रेल्वे पठ्रियों को बिछाने का काम हो या फिर बिजली करन का काम पहले से दोगुनी रप्तार से हो रहा है देश के सबसे व्यस्त रूटों को प्रात्फिक्ता देकर उन्हें पारमपारिक ट्रेनों से मुक्त किया जा रहा है बिजले से चलने वाली ट्रेनों में हम देख रहे हैं कि प्रदुशन भी कम होगा डीजल का खर्ज भी बचेगा और ट्रेनों की गती भी बढ़ जाएगी जाहिर है रेलवे को आधुनिक बनाने के इन प्रयासों रोजगार के नए आउसर भी बने हैं मुझे बताया गया है कि 2014 से लेकर अब तक करिब करिब देल लाख कर्मचारियों की नियुक्ती रेलवे में हुई है अभी जो भरतिय ब्यान चल रहा है उसके बार ये संख्या सवा दो लाख तक पहुंचने की उमीद है साथियों मैं ये दावा नहीं करता कि इतने कम समय में हम लोग ने सब कोशिष करने के बावजुद भी भारतिय रेल में हमने सब कुछ बदल दिया है ऐसा दावा ना हम कभी करते हैं अभी भी बहुत कुछ करना बाकी है इतना मैं जरूर कह सकता हूं कि भारतिय रेल को आधुनिक रेल से बनाने के जिसा में हम तेज गती से आगे बढ़ रहें और मैं विश्वात दिलाता हूं कि इस विकास की आत्रा को और गती देंगे और ताकत देंगे जल हो थल हो नभ हो हिंदुस्तान का पूरव हो पस्टिम हो उत्तर हो दक्षिड हो सबका साथ सबका विकास इसी मंत्र को ले करके विकास किस रहा को आगे बढ़ाएंगे विकास के माध्यम से भी देश के लिए मरन मतने वालों को हम नवन करते रहेंगे और सुरक्षा के छेत्र में भी पूरी ताकत से गुनागारों को सजा दे करके देश की रक्षा के लिए जीवन नुशायवर करने वालों का जो भी रक्त है उस एक एक रख के बुंद की कीमत लेके रहेंगे इसी विश्वास के साथ मैं मेरी वानी को विराम देता हूँ इन शहीदों के नाम मेरे साथ बोलिए बंदे मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम